जंगल की कहानी। प्यारे बच्चों, एक दफ़ा का जिक्र है कि अफ्रीका के एक जंगल में बहुत से जानवर आपस में मिलजुल कर रहते थे और एक दूसरे का ख्याल रखते। गोया जंगल में मंगल था। शेर भी बिलावजह किसी जानवर को ना मारता। अगर भूख लगती तो घास खा लेता या किसी कमज़ोर जानवर को खा लेता। जंगल के जानवर हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे थे कि एक दिन ना जाने कहाँ से उनके जंगल में एक लूमड़ी आ गई। बच्चों, आप तो जानते ही हैं कि लूमड़ी कितनी चालाक होती है। जानवरों ने उससे पूछा कि तुम यहाँ क्यों आई हो, तो वो झूठ मूठ के आंसू बहाने लगी और बोली, मैं जिस जंगल में रहती थी वहाँ मेरी कोई इज्जत नहीं करता था, लिहाजा मैं मजबूर होकर यहाँ आई हूँ। जानवर उसको अपने बादशाह शेर के पास ले गए और सारी बात बता दी। शेर ने कहा, देखो बे, तुम सब जानते हो कि लूमड़ी चालाक होती है, लिहाजा मैं तो उसको यहाँ रखने को तैयार नहीं, बाकी तुम सबकी मर्जी। जानवरों को लूमड़ी पर तरस आ गया और आखिर जानवरों के कहने पर शेर ने लूमड़ी को जंगल में रहने की इजाज़त दे दी।